कई लोगों की बहुत दिन से डिमांड आ रही थी कि Jim Corbett को जो Champawat Forest bungalow में जो एक्सपीरियंस हुआ था, जिसके बारे में उन्होंने बताया नहीं था कि मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा क्योंकि ये वाइल्ड लाइफ की कहानी है और यहाँ पर प्रकृति से परे बातों के लिए कोई जगह नहीं है, मैं फिर कभी बताऊंगा, लेकिन उस बात को उन्होंने कभी बताया नहीं था। तो काफ़ी बातें मैंने ढूंढी हैं, तो मैं बताता हूँ आपको उसके बारे में। Jim Corbett को एक बार नहीं, तीन चार बार एक्सपीरियंस हुआ और ये जो बातें मैं बता रहा हूँ आपको, इसमें मैंने कई लोगों की कोट्स पढ़े हैं, कई लोगों ने जो रिसर्च करी है, जिसमें से जयराज जी हैं, जोसेफ जॉर्डानिया हैं और मार्टिन बूथ है। तो ये सारी बातें जो मैं बता रहा हूँ कहीं ना कहीं किसी से ली गई बातें हैं। तो दोस्तों 1907 यानी 1907 में Jim Corbett Champawat man eater tigress को मारने गए थे, जिसने कि 436 लोग मार दिए थे नेपाल और इंडिया में मिला के। और पहले तो उसके ऊपर इनाम रखा गया था, उसके बाद में फिर Jim Corbett ने शर्तें रखी थी कि पहले तो आप इनाम हटा लो, क्योंकि इनाम के चक्कर में बहुत सारे लोग मारने चले जाएंगे और वो इधर उधर गोली मार देंगे, कोई अपनी जो इनएक्सपीरियंस है, पता चला कि कॉर्बेट कोई गोली लग गई। दूसरा उन्होंने कहा था कि जितने भी शिकारी आप लोगों ने बुलाए हुए हैं उन सबको वापस बुला लो। हमेशा Jim Corbett तभी शिकार करने जाते थे जब वो ये शर्त रखते थे कि दूसरे शिकारी फील्ड में नहीं होंगे या जंगल में नहीं होंगे। उसका एकमात्र रीज़न था कि कभी ये जा रहे हो टाइगर को ढूंढने, इनकी आहट से दूसरा शिकारी कहीं से आहट समझ के गोली चला दे तो फिर जान जाने की संभावना थी। तो जिस दिन चंपावत टाइगर चंपावत टाइगर की जो स्टोरी मैंने की है मेरे चैनल पे है, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आपको। जिस दिन चंपावत टाइग्रेस को Jim Corbett ने मारा था, <laughs> एरोप्लेन आ रहा है, मुझे लगा लेपर्ड ने दहाड़ा है। तो ये देहरादून की फ्लाइट जाती है ऊपर से, नहीं तो हेलीकॉप्टर है। तो जिस दिन Jim Corbett ने चंपावत टाइग्रेस को मारा, उसके ठीक दो दिन पहले ये घटना हुई थी जिसके बारे में हम बता रहे हैं। चंपावत का forest bungalow था, एक्चुअली bungalow क्या था, वो क्वार्टर था। वह साइड में, मैं साइड में फोटो दिखा रहा हूँ आपको, एक टीन का शेड जिसमें कि दो कमरे थे, छोटा सा वरांडा था। तो इसमें जो लेफ्ट हैंड साइड पे कमरा दिख रहा है इसमें Jim Corbett सोए थे। राइट हैंड साइड जो एक छोटी सी दीवार है जहां लोग बैठे हुए हैं, वहां पर उनका सर्वेंट सोया था, बहादुर खान। यानी कि उस दिन जब ये घटना हुई तो चंपावत के bungalow में Jim Corbett अकेले नहीं थे, बिल्कुल बगल वाले कमरे में बहादुर खान सो रहा था और पीछे वाले कमरे में, पीछे एक जो शेड सा बना था, स्टोर टाइप का था, लकड़ी रखने की जगह, वहां पर इनके बाकी सर्वेंट सो रहे थे।
हुआ यह था कि उस दिन Jim Corbett गए थे जंगली गूज मारने के लिए, वाइल्ड गूज मारने के लिए, और उनको खबर आई थी कि एक कहीं पे टाइगर ने किल किया है। लेकिन जब वो गए वहाँ तो उनको मालूम चला कि वो किल टाइगर का नहीं था, लेपर्ड का था, और ये सर्च कर रहे थे टाइगर को, लेपर्ड को मारना इनके टारगेट में नहीं था। जब ये वापस आए तो प्री प्लान था कि तहसीलदार साहब वहाँ पे मिलेंगे, और शाम के टाइम पे जब वो आने वाले थे तो इनको उम्मीद थी कि वो रात को रुकेंगे ही। लेकिन जब इनसे बातचीत हो गई, सारी बातें जो प्लान तय हुआ कि भाई कैसे कैसे बीट ऑर्गेनाइज होनी, क्या होना, जो भी था, तो तहसीलदार साहब ने कहा अब मैं अपने घर जाऊंगा। उनका घर तीन चार किलोमीटर दूर था। तो उन्होंने कहा मैन ईटर घूम रहा है आप, और उनके साथ केवल एक आदमी था सर्वेंट, और एक लालटेन थी जिसमें कि बस जरा सा ही नज़र आने वाला, दूर तक कोई टॉर्च भी नहीं थी कि रोशनी चली जाए, बस रास्ता ही दिखने वाला था। तो उन्होंने बहुत समझाया कि मत जाओ, यहीं रुक जाओ। बोले नहीं नहीं सर, वो इनकी बात सुन ही नहीं रहे थे कॉर्बेट की। बोले मैं तो जाऊँगा, और चल पड़े। तो इनके मन में ख्याल आया कि यार देखो कितना बहादुर आदमी है कि जिस जंगल में साढ़े चार सौ आदमी मारने के बाद टाइग्रेस घूम रही है, वहाँ पर एक आदमी लेके जा रहा है और रोशनी भी नहीं है। मतलब अगर टाइग्रेस पंद्रह फीट की दूरी से जंप मारेगी तो दिखेगी भी नहीं, लालटेन की रोशनी तो बस पाँच छः फीट दूर तक जाने वाली थी। तो वो चले गए। अब कॉर्बेट रात को सोए, तो उन्होंने अपनी बुक में लिखा है जो मैन ईटर्स ऑफ कुमाऊं कि मेरे साथ कुछ ऐसी घटना हुई जिसको कि मैं आपको बाद में बताऊंगा, क्योंकि ये बुक वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड बुक है और इसमें इस तरह की बातें जो कि प्रकृति से परे हैं, जो कि पैरानॉर्मल हैं या सुपर नेचुरल है, उसका जिक्र नहीं करूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे क्या है, मैं एक पूरा ये हम डिस्कशन कर रहे हैं, कोई दावा नहीं है। और सबसे पहली बात कि जो ये सारी बातें हैं Jim Corbett के फ़ैन के रूप में मैं बोल रहा हूँ, और कई आप लोगों को लगता होगा आप बहुत बड़े फ़ैन हो। एक मैं आपको बताता हूँ बात, बचपन में जब मेरे भाई से मेरा झगड़ा होता था ना, तो मैं बोलता था कि मैं ये हूँ, तो मेरा भाई मुझसे बोलता था कि तुम जो बोलोगे उससे बीस परसेंट ज़्यादा। तो मैं कहता था मैं मैं सौ हूँ, तो बोलता था मैं वन ट्वेंटी हूँ। मतलब जो हमारा झगड़े होते थे, तो वही बात मैं आपसे बोल रहा हूँ कि अगर आप बोल रहे हो कि आप Jim Corbett के हंड्रेड परसेंट फ़ैन हो, तो मैं वन ट्वेंटी परसेंट फ़ैन हूँ। जो आप बोल रहे हो उससे बीस परसेंट ज़्यादा। <laughs> तो यहाँ पे मेरी बात को इस तरीके से मत लेना कि मैं कोई Jim Corbett के ख़िलाफ़ बात बोल रहा हूँ। पहली बात तो जो रिसर्चर्स ने रिसर्च की वो बात बोल रहा हूँ, कुछ बातें मैं अपनी तरफ से भी बोल रहा हूँ उसमें कि जो वो घटना क्या थी और उनके लाइफ में क्या क्या घटना हुई, ये मैं सारी बता रहा हूँ। तो Jim Corbett के सबसे बड़े फ़ैन के नाते बात बोल रहा हूँ मैं। Jim Corbett हीरो थे, सुपर हीरो थे, लेकिन जो एनालिसिस हम बात करते हैं तो उन्होंने बोला कि इस बात का मैं जिक्र यहाँ पे नहीं करूँगा। क्यों नहीं बोला, क्यों नहीं वो करना चाहते थे, इसके बारे में मैं आगे बता रहा हूँ। लेकिन मैं एक बात आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ कि जब ठाक मैन ईटर को मारने Jim Corbett गए थे, ये बात मैं अपने मन से बोल रहा हूँ, किसी राइटर ने नहीं बोली, तो जब ठाक मैनीटर को मारने गए थे तो जो ठाक गांव पूरी तरह से खाली हो गया था, उसमें बहुत चीख की आवाज़ सुनाई दी थी Jim Corbett को। और जो मैं बोल रहा हूँ कई सारे एक्सपीरियंस हुए, उसमें ये वाला भी है। तो वो गांव जिसमें एक भी आदमी नहीं था, वहाँ पे एक चीखने की, औरत के चीखने की, दर्द भरी चीख की आवाज़ आई थी। और वो आवाज़ सिर्फ Jim Corbett ने नहीं सुनी थी, वहाँ पे सांबर डियर और उसका बच्चा था, वो भी चौंक गए थे। क्या हुआ? काकड़ था, बार्किंग डियर, वो भी चौंक गए थे। यानी कि वो आवाज़ कोई भ्रम नहीं था Jim Corbett को, आवाज़ आई थी और जानवरों ने भी सुनी थी कि जो कि जनरली कोई जंगल की आवाज़ होते ऐसा अलर्ट नहीं होते, क्योंकि वो टाइगर की आवाज़ नहीं थी। लेकिन उस घटना का जिक्र Jim Corbett ने किया था, ये इतना सा जो थोड़ा सा जिक्र है ये बुक में किया था। तो वो बुक भी वाइल्ड लाइफ की थी और ये उन्होंने कोई दावा नहीं किया था Jim Corbett ने, उन्होंने कहा था कि आवाज़ आई, अब क्या थी मुझे नहीं मालूम, लेकिन ऐसी आवाज़ आई उस गांव में जहाँ पे एक भी आदमी था नहीं। तो जब आदमी नहीं था तो कौन चिल्लाएगा? जानवरों ने भी सुनी, उन्होंने भी सुनी। तो ये बात जो मैंने आपसे बोली कि मैं बोल रहा हूँ कि आप ऐसा ना समझना कि वो है, मैंने कहा मैं Jim Corbett के सबसे बड़े फ़ैन के नाते बोल रहा हूँ कि रीज़न ये है कि Jim Corbett इस चंपावत वाली घटना से बहुत ज़्यादा डर गए थे। वो तो सिर्फ चीख सुनी थी जंगल में, ये कमरे के अंदर डर गए थे। और Jim Corbett का नेचर था कि जिस बात को पसंद नहीं करते थे उस बारे में चर्चा करना पसंद नहीं करते थे। कैसे, वो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ, वो मैंने पढ़ा है। तो ये घटना पहले मैं आपको बता दूं, चंपावत वाले में हुआ क्या था कि जब रात को Jim Corbett रुके, Jim Corbett ने तो ये बात नहीं बताई, फिर ये बात पता कैसे चली, क्योंकि बगल के कमरे में था बहादुर खान जो उनका सर्वेंट था। तो ये बात बताई है मॉरिस नेस्टर ने, जो कि Jim Corbett की बहन के बेटे थे। एक बहन मैगी थी, एक और बहन थी। तो ये बात बहादुर खान ने या तो मैगी को बताई या फिर मॉरिस नेस्टर की मदर को कि क्या क्या हुआ। हुआ यह था कि उस दिन Jim Corbett के कमरे के ठीक बगल वाले कमरे में बहादुर खान सो रहा था, बीच में एक दरवाज़ा था। उस दरवाजे से उसको बहुत चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दे रही थी, बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो रहा था। वो सोच ही रहा था क्या है, मैं जाऊं पता करने। तब तक मैं फ्रंट वाला दरवाज़ा खोल के Jim Corbett बाहर आए। उन्होंने शर्ट नहीं पहनी थी, पूरा चेहरे में इतने मोटे मोटे पसीने की बूंदें थी और सांस नहीं ले पा रहे थे, बहुत बुरी तरह से हाँफ रहे थे। और बहादुर खान ने पूछा कि साहब क्या हुआ, क्या हुआ? तो बोले मैं अब अंदर नहीं जाऊंगा और यहीं सोऊंगा। बाकी सर्वेंट भी आ गए आवाज़ सुन के, जो पीछे वाले कमरे में थे, लकड़ी वाले कमरे में थे, जहाँ लकड़ी इकट्ठा की जाती है। और उसके बाद वो बाहर जो वरांडा है, जो अभी मैंने फ़ोटो दिखाई, उसमें बिल्कुल रूम से लगता ही हुआ वरांडा, बस दरवाजे वरांडे से कदम रखोगे तो रूम के अंदर, वो वहीं पे सोए। उसके बाद अगले दिन फिर वहीं सोए उसी bungalow में। ऐसा नहीं कि बंगला छोड़ के चले गए, लेकिन उन्होंने पहले बोल दिया था कि तुम लोग सर्वेंट मेरे साथ सोओगे, वरांडे में ही सोए, अंदर कमरे में नहीं सोए। और जितने उनके सर्वेंट थे उन्होंने आग जला दी थी कि कोई भी बुरी आत्मा हो तो वहाँ पे फटकने ना पाए। ये घटना हुई थी चंपावत के forest bungalow में, जो कि उनके साथ वाले ने बताई। कितनी ऑथेंटिक है कितनी नहीं, क्योंकि मैंने पढ़ा है तो आपको बता रहा हूँ।
लेकिन एक तो ये घटना हो गई, इसी से रिलेटेड एक और घटना है, जनरली लोगों ने नहीं सुनी है। Jim Corbett आर्मी में भी थे, जब वो युद्ध लड़ रहे थे तो उनके साथ वो एक जगह पे गए थे, तो एक गवर्नमेंट ऑफिसर भी उनके साथ थे, तो वो वहाँ के राजा के घर में रुके थे। तो राजा के घर में कई कमरे थे, तो एक कमरा लॉक्ड था। तो उन्होंने पूछा ये कमरा लॉक क्यों है? तो बोले सर इसमें बुरी आत्मा का डेरा है, इस कमरे को हम खोलते नहीं है, इसमें आप मत रुकिएगा, छोटा कमरा है, आप दूसरे कमरे में रुकिएगा। वो बोले नहीं मैं इसी कमरे में रुकूंगा, आप खुलवाइए। और वो कमरा खुलवा के उसी कमरे में Jim Corbett सोए। उसके भी, उस कमरे का भी सीन यही था कि उससे एक दरवाज़ा निकल के बगल वाले कमरे में जाता था और वो गवर्नमेंट ऑफिसर उस बगल वाले कमरे में सो रहे थे। रात को फिर वही हुआ, जोर से चिल्लाने की आवाज़ें आई बहुत ज़्यादा और एकदम से दरवाज़ा खुला। अब की बार Jim Corbett बाहर नहीं गए, इस वाले कमरे में आए जहां उनके साथ वाले गवर्नमेंट ऑफिसर सो रहे थे और उन्होंने कहा मैं यहीं सोऊंगा। फिर उन्हीं के कमरे में उन्हीं के साथ सोए। वही कंडीशन थी, बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा था, बड़ी बड़ी बूंदें पसीने की थी, सांस भी नहीं ले पा रहे थे, बहुत हाँफ रहे थे। उस वक्त उनके साथी जो गवर्नमेंट ऑफिसर थे उन्होंने भी पूछना जरूरी नहीं समझा। सुबह नाश्ते की टेबल पे उन्होंने पूछा कि भाई क्या हुआ था रात को? तो Jim Corbett एकदम से परेशान हो गए, उठ के खड़े हो गए और बोले इस बारे में मैं बात नहीं करना चाहता, मुझसे आप इस बारे में दोबारा कुछ मत पूछिएगा, और नाश्ता छोड़ के चले गए। अब इसके बाद एक घटना दोस्तों और हुई है जो कि ऑथेंटिक है कि नहीं मालूम है, लेकिन कहीं पढ़ी है बता दे रहा हूँ, सही है गलत वो आप अपने हिसाब से सोचिएगा, क्योंकि उसमें कॉर्बेट का नाम ही नहीं लिखा है, उसमें मिस्टर सी लिखा हुआ है। वो घटना में तीन लोग थे, Jim Corbett के ऊपर असर हुआ था, उनके दो दोस्तों के ऊपर असर हुआ था, लेकिन एक दोस्त पे नहीं हुआ था। इसलिए इसलिए कितनी ऑथेंटिक है नहीं मालूम। मैं बता देता हूँ कि एक जगह कमरे में कहीं सोए थे तो रात को इनको घुंघरों की आवाज़ सुनाई दी थी, ऐसा लग रहा था जैसे मुजरा हो रहा बहुत ज़्यादा। इन्होंने बहुत सुना, डर गए, इनके दो दोस्त भी डर गए, लेकिन तीसरे दोस्त को कुछ मालूम ही नहीं चला। ये बात लिखी थी मार्टिन बूथ ने। अब दोस्तों कुछ राइटर्स ने लिखा है ये लिखते हुए कि Jim Corbett के, के फ़ैन के नाते हम एनालिसिस कर रहे हैं, सही है कि गलत है नहीं मालूम, लेकिन जो संभावनाएं हो सकती हैं उसके बारे में कि एक पैनिक अटैक होता है दोस्तों, उसका नाम होता है क्लास्ट्रोफोबिक पैनिक अटैक। ये कई लोगों को तब होता है जब वो लिफ्ट में चल रहे होते हैं, एरोप्लेन में, या लेग स्पेस ना हो, बस में भी होंगे, अगर लेग स्पेस नहीं होगा तो उनको हो जाएगा। छोटा कमरा होगा, बंद होगा, या कमरे में बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ होगी तो उन्हें वो पैनिक अटैक होता है, उन्हें बहुत ज़्यादा डर का अनुभव होता है और यही सिम्टम्स होते हैं, बहुत ज़्यादा पसीना आता है, सांस नहीं ले पाते, इस तरह की चीज़ होती है। तो उन राइटर ने यही मेंशन किया है कि शायद ये संभावना हो सकती है कि Jim Corbett को पता ना हो और उनको उस तरह का पैनिक अटैक आया हो दोनों बार, जब वो राजा के घर में रुके थे और या फिर वो Champawat वाले जगह में, और वहाँ पे नहीं आया क्योंकि वहाँ खुले में थे, ठाक में। जब वो चीख की आवाज़ सुनाई दी तो वो खुले में बैठे थे, मचान के ऊपर बैठे थे, एक छोटा सा मचान बनाया हुआ था। तो वहाँ उनको भाई डर तो वहाँ भी लगना था, क्योंकि घने जंगल में अकेले बैठे हैं और एक चुड़ैल की चीख की आवाज़ सुनाई दे रही है, तो भी उनको नहीं आया। एक और घटना हुई थी चुड़ैल वाली, काला डूंगी के अपने bungalow में थे तो उन्होंने रात को चुड़ैल की चीख की आवाज़ सुनी, बाहर निकले तो बंदूक से एम ले नहीं सकते थे। एक पक्षी बैठा था जो उन्होंने पहले कभी नहीं देखा था, थोड़ी दूरी पर अंधेरा था तो एम नहीं ले नहीं सकते थे, इन्होंने गोली नहीं मारी, लेकिन वो ऐसे चिल्ला रहा था जैसे अजीबो गरीब आवाज़ हो, जैसे चुड़ैल की आवाज़ हो। तो इसके बारे में भी कुछ लोग बोलते हैं कि Jim Corbett को एक एक्सपीरियंस और हुआ था, ये काला डूंगी में ही हुआ था। तो तब भी नहीं डरे, ठाक में भी नहीं डरे, लेकिन जब बंद कमरे में थे, छोटे कमरे में थे, चंपावत वाले कमरा कोई बड़ा नहीं था। आप देखो फोटो देख के आप अंदाजा लगा लोगे, बहुत ही छोटा सा गेस्ट हाउस है, क्वार्टर है, नाम है bungalow. तो जब बंद कमरे में थे, और Jim Corbett की एक आदत थी, वो कभी भी बंद कमरे में सोना पसंद नहीं करते थे। जब वो अपने काला डूंगी वाले मकान में रहते थे तो जो म्यूजियम बन गया, मैंने एक वीडियो में दिखाया है, उसके बाहर वो टेंट लगा के सोते थे, कमरे के अंदर नहीं सोते थे। आपने जितनी भी स्टोरी सुनी है मैन ईटर हंटिंग की, ज़्यादातर में आप देखोगे कि Jim Corbett रेस्ट हाउस के बाहर टेंट लगा के सोते थे। कई बार वो उनके फ्रेंड कमिश्नर आ गए तो रूम खाली था बगल वाला, लेकिन वो इसलिए नहीं सोए कि प्राइवेसी डिस्टर्ब ना हो जाए, बगल के कमरे में ही हैं, टेंट लगा के सोते थे। हालांकि एक रात सोए जब वो कमिश्नर चले गए थे, लेकिन जो कई लोगों ने रिसर्च करी उनका ये कहना है कि Jim Corbett ने एक घटना बचपन में देखी थी। ये देखिए कई बार क्या होता है, कुछ बच्चे बक्से में बंद हो जाते हैं, कहीं बंद हो जाते हैं, या कुछ घटना ऐसी हो जाती है कि जिसका असर उनके ऊपर पड़ता है, वो बहुत डर जाते हैं अंदर से, तो उन तो उनको भी इस तरह का पैनिक अटैक आता है। लेकिन Jim Corbett के लिए क्या हो सकता है, एक संभावना ये हो सकती है कि जब Jim Corbett नैनीताल में रहते थे तो वो उनका परिवार एक किराए के मकान में रहता था मल्लीताल में। मल्लीताल दोस्तों वो जगह है जहाँ अभी नैना देवी का मंदिर है, फ्लैट्स है, जहाँ पे एक मैदान है, क्रिकेट मैच वगैरह होते हैं। ठीक उस फ्लैट्स के पीछे का पहाड़ लैंडस्लाइड हुआ था 1880 में, 18 सितंबर 1880 में, और Jim Corbett उस टाइम पाँच साल के थे। और Jim Corbett का परिवार वहीं रहता था 1875, Jim Corbett के जन्म के पहले तक किराए पे, जहां ये लैंडस्लाइड हुआ था। लेकिन इनके जन्म के ठीक पहले इन लोगों ने एक प्लॉट खरीद लिया था और ये शिफ्ट हो गए थे अल्मा हिल में, अपना मकान बना लिया था। और जब ये लैंडस्लाइड आया या लैंड स्लिप आया, जिसमें कि एक सौ इक्यावन लोग मर गए थे, Jim Corbett ने पाँच साल की उम्र में अपनी आंखों से देखा था, इनके पूरे परिवार ने देखा था, क्योंकि सामने का व्यू आ रहा था। और उनकी बहन मैगी ने बताया भी था कि उनके बहुत सारे परिचित जो पड़ोसी थे पहले किराए के मकान में दब गए थे। तो कहीं ना कहीं एक एहसास ये हो, क्योंकि वो जो दबे थे सफोकेशन से दबे थे, मिट्टी में दब गए थे।
ये लोगों ने रिसर्च करी कि हो सकता है ऐसा हुआ हो कि इनके बाल मन में, एक बच्चे के मन में वो कहीं ना कहीं बात दब गई हो, क्योंकि उन्होंने पाँच साल की उम्र में इतनी बड़ी एक घटना देखी थी। तो Jim Corbett को शायद पता ना हो, लेकिन वो शायद बंद कमरे से घबराते थे। जैसे मैंने बताया कि काला डूंगी के घर में वो टेंट में सोते थे, bungalow था उनका, और नैनीताल का घर में वो बाहर सोने की जगह नहीं थी तो कमरे में सोते थे, लेकिन कोई भी मौसम हो खिड़कियां खुली रखते थे, खिड़की बंद करके नहीं सो पाते थे। अगर आप उनको कपड़े देखोगे ज़्यादातर वो शॉर्ट्स पहनना पसंद करते थे, उनको टाई लगाना पसंद नहीं था, ऐसा बंद गले के जैकेट पहनना पसंद नहीं था। मजबूरी हो तो जब वो टाइगर का शिकार करते थे तो कई बार उन्होंने कपड़ा लपेटा अपनी गर्दन में, हैट को पीछे इस तरह से डाला कि अगर टाइगर या लेपर्ड पीछे से आके अपने दांत गड़ाए तो उनकी गर्दन में ना गड़े, वो उनको मौका मिल जाए अपनी बंदूक चलाने का। वो मजबूरी है। बहुत सारे लोगों को क्या होता है कि कुछ एक इसी से रिलेटेड घटना है दोस्तों पीटर बर्न की। पीटर बर्न की मैंने बुक की हुई है, प्लेलिस्ट में बुक है शिकारी साहिब, Jim Corbett के ऊपर ही लिखी है। उन्होंने और भी बुक लिखी है कारपेट साहिब। उनको एक बार क्या एक्सपीरियंस हुआ था कि वो एक जंगल में शिकार करने गए थे, forest रेस्ट हाउस में रुके, तो कमरे में ठंड बहुत लग रही थी, तो जो डाइनिंग हॉल था वहाँ पे फायर प्लेस था, उसमें आग जल रही थी, तो वहीं पे वो अपना उसके बगल में टेंट लगा के सो गए। बगल में राइफल रख ली थी। राइफल क्यों रख ली थी? क्योंकि डाकुओं का बहुत आतंक था और डर था कभी भी डाकू आ सकते हैं, तो राइफल उनको सुरक्षा के लिए चाहिए थी। इन बिटवीन किसी ने बातचीत में बताया था कि जंगल में पास में ही कहीं पे एक अंग्रेज लड़की की कब्र है। रात को इनकी नींद खुली तो अचानक से उन्होंने देखा कि अंग्रेज लड़की फायर प्लेस के बगल में खड़ी है और वो जो आग जलती हुई लौ है उसके चेहरे पर पड़ रही है। अंग्रेज लड़की थी, गोरी थी, एकदम शाइन करके रेड चेहरा आग की वजह से, आँच की वजह से, कि अगर आप बॉन फायर के बगल में बैठोगे तो आपका भी चेहरा ग्लो करेगा। वो खड़ी थी, देख रही थी और एकदम से वो गायब हो गई। एकदम घबरा गए, इसने बाहर निकले, आग के बगल में बैठ गए। फिर इन्होंने बैठ ही गए और जो बिछाने का था, ओढ़ने का, सब इन्होंने ओढ़ लिया क्योंकि कांप रहे थे। तो उसके बारे में बोला जाता है कि कई लोगों को क्या होता है कि कुछ ऐसा बुरा सपना आता है, कुछ घटनाक्रम अगर उनको पहले बता दिया जाए, अगर आपको भी पहले बोल दिया जाएगा ना कि आप जिस पुराना सा मकान हो आपको बोल दिया जाए एक बुरी आत्मा रहती है, और अगर आप अकेले हो गए तो जब आप सो गए तो आपके दिमाग में वही, जब आँख जब आप आँख बंद करोगे आपकी आँख खुल जाएगी, आपको लगेगा वो तो कोई आपको देख रहा है। मेरे साथ ऐसा जयपुर में हो चुका है एक हेरिटेज होटल में। किसी ने जिक्र कर दिया था कि यहाँ पे डेथ हुई है, नाम नहीं बताऊंगा क्योंकि किसी का नाम नहीं लेना चाहिए होटल का। लग्जरी होटल था, 2008 की बात है, मैं किसी काम से गया था, ग्रुप था, जापान से आया हुआ ग्रुप था, वो लोग अलग रूम में थे मैं अलग रूम में था और उसमें पूरा एंटीक फर्नीचर था। तो जो मच्छरदानी वाले जो ऊंचे ऊंचे वो होते सारा था और गोल छत थी, उसमें पूरा डिज़ाइन, नक्काशी वगैरह, पेंट, वो तो फिर होटल बना दिया तो बाद में किया था, सारा लुक वो था। और बाकी लोग इधर रुके थे, बीच में एक आंगन पड़ता था, मुझे याद है अभी भी, आंगन के वहाँ पे वो फूल वूल जो एक छोटे से बर्तन में पानी डाल के फूल रखते हैं, पूरा सजाया हुआ था और मेरा फर्स्ट फ्लोर था, तो कमरा भी थोड़ा आइसोलेटेड था। और उसके बाद जब भी मैं रात को आंख बंद करूं तो मुझे लगे कोई देख रहा है, मेरी आंख खुल जाए, मतलब अंदर से डर बैठ गया था, जबकि मैं इतनी जगह जाता हूँ, अकेले रहता हूँ। ऐसा ही एक बार तो मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई मुझे देख रहा है, कोई मुझे देख रहा है। ऐसी एक बार फील मुझे आई थी ताशकंद में, उज्बेकिस्तान में। मैं रुका था ताशकंद पैलेस होटल में, वहाँ लाल बहादुर शास्त्री जो हमारे प्रधानमंत्री थे, उनकी वहीं पे डेथ हुई थी, ताशकंद समझौता जब उन्होंने किया था। तो मैं चार नाइट रुका, लेकिन पहली नाइट में मुझे बहुत डर लग रहा था, अकेला था रूम में। वो होटल ऐसा नहीं है कि हेरिटेज होटल है, लेकिन मन में सुन ली थी, तो जब बातें हम सुन लेते हैं ना तो मन में ख्यालात आने शुरू हो जाते हैं। तो इतनी जगह में जाके रुकता हूँ अकेले, हमेशा ही अकेले चलता हूँ, गाड़ी में भी आप देखते हो चलता हूँ, कभी डर नहीं लगता। लेकिन उस दिन भी मुझे बहुत डर लग रहा था। ये बात है 2013 के आसपास की। तो फिर थ्री नाइट और रुका, फिर ठीक लगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा डर तो मुझे रोज ही था, पता नहीं क्या था, क्योंकि सुना हुआ था इतना। तो ये तो मैंने आपको अपना एक्सपीरियंस बताया। ऐसे ही अगर आपसे कभी भी कोई बात बोल दी जाएगी कि यहाँ पे भूत रहते हैं, फिर अगर आप अकेले हो तो आपको या तो बुरा सपना आएगा, बुरे सपने में भूत आ जाए। कई बार सपने ऐसे आते हैं कुछ जो कि जगने के बाद भी ऐसा लगता है कि वो सच है। पीटर बर्न के केस में यही हुआ शायद, खुद पीटर बर्न का भी यही कहना है कि शायद वो मुझे सपना आया कि वो अंग्रेज लड़की की कब्र का सुन लिया था, वो खड़ी थी, लेकिन वो ऐसा लग रहा था कि सपना नहीं है सुबह उठ के भी। इस पे भी दोस्तों मैं आपको एक घटना बताता हूँ। मैं तीन साल का रहा हूँगा, ये मैं जब आपको बातें बताता हूँ कि मैं तीन साल का था या मैंने नौ साल की उम्र में टाइगर देखा, तो ऐसा नहीं है कि मैं याद करके बैठा हूँ कि बड़ा होकर मैं यूट्यूब चैनल चलाऊंगा तो किससे सुनाऊंगा। मुझे क्यों याद रहता है, क्योंकि मेरे पापा के ट्रांसफ़र होते थे। अगर मैं नौ साल की उम्र में टाइगर देखना बोलता हूँ तो इसलिए बोलता हूँ कि दस साल की उम्र में मैं पवई पहुँच गया था। तो पन्ना में, पन्ना से मैं गया था टाइगर देखने, तो हो सकता है मैं आठ साल का रहा हूँ, आठ या नौ का था। ये घटना सीहोर जिले में इछावर में मेरे पापा की पोस्टिंग थी, वहाँ मैं तीन साल का रहा हूँ, क्योंकि जब मैं चार साल का था तो पापा रायसेन आ गए थे ट्रांसफ़र होके, तो इसलिए मैंने बोला कि तीन साल का था, तीन का था, साढ़े तीन का। मुझे एक सपना ऐसा आया था कि जो हमारा बंगला था उसके बाहर एक जाली का कमरा था और उसके अंदर से मैं देख रहा हूँ बाहर बिजली के तार में एक बड़ा सा भालू टाइप का कोई लटक रहा है और वो थोड़ी देर नीचे गिरा, मैं डर गया हूँ ये। और मैं उस टाइम तीन साल का था, जब मैं दस बारह साल का हो गया तब तक मुझे ये लगता था कि ये सही घटना हुई है।
और मैं अपने मम्मी पापा से बोलता था कि ये बात है ऐसा, तो वो नहीं बोलते थे ऐसा कुछ नहीं हुआ, तुम्हें सपना आया होगा ऐसा करके, लेकिन मैं नहीं मानता था इस बात को। मुझे लगता है अरे सपना क्या है, वो तो मैंने देखा है अपनी आंखों से। लेकिन अब मुझे लगता है कि वो सपना ही रहा होगा जो मुझे इतना ज़्यादा याद रह गया कि जब मैं पुरानी यादें देखता हूँ तो मुझे लगता है कि ये सच था। ऐसा ही कुछ पीटर बर्न का कहना है कि शायद वो सपना था, लेकिन Jim Corbett की कहानी में सपना नहीं था, क्योंकि Jim Corbett के जब बाहर निकल के आए थे दोनों बार दूसरे आदमी ने देखा था उनको। एक बार बहादुर खान ने देखा था, एक बार वो गवर्नमेंट ऑफिसर ने देखा था। तो सपना तो नहीं हो सकता कि इतना डरे हुए जोर जोर से चिल्ला रहे हैं और उसके बाद जोर जोर से हाँफ रहे हैं। जब कॉर्बेट मुहान मैन ईटर को मार रहे थे तो उन्होंने लिखा था कि दूसरों का मुझे नहीं पता, लेकिन जब मैं टाइगर को देखता हूँ तो मुझे सांस आनी कम होने लगती है, मतलब मुझे सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। शायद उसकी वजह यह है कि एक तो टाइगर का डर कि कहीं वो अटैक ना कर दे, और दूसरा जो एक्साइटमेंट होता है कि अब मुझे इसको गोली मारनी है, निशाना लेना है, तो वो डर और एक्साइटमेंट का मिक्सचर होके उनको सांस लेने में दिक्कत होने लगती थी। ये बात खुद कॉर्बेट ने बोली है मुहान मैन ईटर को मारने के टाइम पे। एक राइटर थे जेरी जलाल, उन्होंने कहा कि कई लोगों का मानना था कि जब यह घटना हुई Champawat Forest Bungalow वाली, तो कई लोगों का मानना था कि कॉर्बेट के साथ रूम में कोई दूसरा प्रेजेंट था जो कि गायब हो गया जब कॉर्बेट बाहर निकले। तो हो सकता है ऐसा कुछ हो, या उन्होंने अपने नौकरों को कोई बात बताई नहीं कि क्या था कि मेरे साथ कोई था नहीं, बस वो बोले कि मैं सोऊंगा नहीं अंदर, बाहर सोऊंगा और तुम लोग मेरे साथ बरामदे में सोओगे। अब कई लोगों को क्या होता है दोस्तों, एक चीज़ होती है फैंटम पेन। अगर किसी ने अपना अपेंडिक्स निकलवा दिया, अपेंडिक्स जो हमारी बॉडी में होता है जो कि एक्टिवेटेड नहीं होता है, उसका कोई काम नहीं होता, खरगोश के शरीर में वही बहुत अच्छा काम करता है और जो हरी घास खरगोश खाता है उसे हजम करता है। तो लेकिन अपेंडिक्स में जब पेन होता है तो बहुत ज़्यादा होता है, तो ऑपरेशन करके उसको निकाल दिया जाता है कि उसके होने ना होने से बॉडी में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन कई लोगों के अपेंडिक्स निकल जाने के बाद भी अपेंडिक्स का वैसा ही दर्द होता है, जबकि वो पार्ट बॉडी में है ही नहीं। इसको बोलते हैं फैंटम पेन, कि भूत का दर्द, यानी दर्द हो रहा है, फुल दर्द हो रहा है, आदमी परेशान है, लेकिन वो तो पार्ट है ही नहीं जहां उसको लग रहा है कि दर्द हो रहा है। या कई लोगों को यूएफओ दिख जाती है, उड़न तश्तरी दिख जाती है। कई लोग बोलते हैं कि उड़न तश्तरी उतरी और उसने हमारे सामने देखते देखते एक आदमी को किडनैप कर लिया। ये बात एकदम दावे के साथ बोल रहे होते हैं, वो बिल्कुल घबराए हुए होते हैं, जबकि ये शायद घटना हुई नहीं होती है। तो एक जो रिसर्चर्स ने रिसर्च करी वो ये उनका मानना था कि क्योंकि बचपन में Jim Corbett ने वो घटना देख ली लैंडस्लाइड की, जिसमें लोग सफोकेशन से मरे थे, और टाइगर भी जब किसी को मारता है तो सफोकेट करके मारता है, कुछ ना कुछ इस तरह से वो घटना उनकी लाइफ में रिलेट होती रही। और जब वो सफोकेशन उनको होता था, छोटे कमरे में सोते थे और कोई बात किसी ने बता दी कि यहाँ भूत है, दोनों का मिक्सचर होके पैनिक अटैक भी आ सकता है। ऐसी सिर्फ संभावना है, दावा नहीं है, ये सिर्फ चर्चा है।
अगर आप ट्री टॉप वाली कहानी सुनोगे, जब वो आ, इंडिया छोड़ के केन्या चले गए थे और प्रिंसेस एलिजाबेथ आई थी, जब उसी रात को वो क्वीन बन गई थी, ट्री टॉप में रुकी थी, तो Jim Corbett कमरे में नहीं सोए थे, स्टेयर में बैठे रहे थे ऊपर। भले ही शायद वो क्वीन की या प्रिंसेस की सुरक्षा के लिए बैठे हों, लेकिन जनरली आप देखोगे तो Jim Corbett कमरे में सोने की जगह खुले में सोना पसंद करते थे। कपड़े भी आपने देखा शॉर्ट्स पहनते थे। और कई बार ऐसा भी हुआ, कुछ उनके साथियों ने बताया कि जैसे गांव में मान्यता होती है ना कि अगर आपने टाइगर का नाम लिया तो टाइगर आ जाएगा। जैसे <laughs> ये लेपर्ड टेरिटरी है, मैं अगर बोलूँ तेंदुआ तो गांव में कोई नहीं बोलेगा, जो घने जंगल में जहाँ पे आतंक होता है, कि उन्हें लगता है अगर आपने तेंदुआ बोला तो फिर तेंदुआ आ जाएगा। ये बात सुंदरबन में भी बोली जाती है। सुंदरबन में कभी भी कोई भी जंगल में जाता है तो वो बाघ नहीं बोलता है, मामा बोलता है, मामा। टाइगर को मामा बोलते हैं। एक बार क्या हुआ था कि एक बोट में टाइगर वहां पे बोट में चढ़ भी जाता है, बोट में कई मछुआरे बैठे थे, उनकी बोट खुली होती है, आखिरी एंड में बैठे थे। अचानक से बोट में ऐसा लगा कोई भारी भरकम, टाइगर वैसे 200-250 किलो का होता है, लेकिन सुंदरबन का थोड़ा छोटा होता है, फिर भी 100-150 किलो। एक साइड से अगर 150 किलो का वजन रखा जाएगा तो बोट तो हिलेगी अच्छी खासी। एकदम से हिली और सारे लोग तो यहाँ बैठे थे, तो एकदम से हुआ क्या, तो वो एक आदमी जोर से चिल्लाया मामा। जब चिल्लाया तो सारे उधर देखे तो वो टाइगर वापस कूद गया और छपाक की आवाज़ आई। फिर लोगों ने देखा टाइगर तैर के जा रहा है, तो वो बोट में चढ़ गया था लोगों को मारने, लेकिन वो उसने बाघ नहीं बोला, टाइगर भी नहीं बोला, मामा बोला। तो Jim Corbett ने भी कई बार जब चर्चा चलती रहती थी अपने नौकरों के साथ, तो उन्होंने बोला था कि चुड़ैल का नाम लोगे तो चुड़ैल आ जाएगी। तो इस तरह की बातें चलती थी। हालांकि Jim Corbett अंधविश्वासी बिल्कुल नहीं थे, वो बिल्कुल नहीं मानते थे इन बातों को, लेकिन कोई कितना ही, और जितने बहादुर Jim Corbett थे शायद ही कोई होगा। रात भर जब उनके कान में दर्द था, पूरी रात जंगल में मैन ईटर के पीछे अकेले जाते रहे थे। वो इस उम्मीद से गए थे कि वो अब जिंदा नहीं लौटेंगे, क्योंकि उनका दर्द इतना ज़्यादा हो रहा था। उसके बाद एक पेड़ पे बैठ गए थे, पेड़ में वो कान का जो फोड़ा था वो फट गया और फिर वो ठीक हो गए थे। लेकिन वो रात रात को अकेले चले जाते थे। तो बात टाइगर की बात है तो उन्हें बंदूक का सहारा है, लेकिन अगर वो भूत से डरते होते तो क्या जंगल में अकेले जाते? क्योंकि भूत तो नहीं मरता बंदूक से। तो वो इन बातों में बिल्कुल विश्वास नहीं करते थे। लेकिन ये जो घटनाक्रम हुए दो, जो वो राजा के घर में हुआ और Champawat के bungalow में हुआ, उनके बारे में उन्होंने डिस्कस नहीं किया। एक बुक में लिख दिया कि यह क्योंकि वाइल्ड लाइफ की बुक है तो मैं इस बारे में अभी चर्चा नहीं करना चाहता, जिसके बारे में उन्होंने कभी चर्चा नहीं की। राजा के घर में जब वो कमरे में रुके तो गवर्नमेंट ऑफिसर से उन्होंने नाश्ते पे बोला, उठ के खड़े हो गए, नाश्ता छोड़ के चले गए कि मैं इस बारे में चर्चा नहीं करना चाहता, इस बारे में मुझसे कभी बात मत करिएगा। लेकिन ठाक मैन ईटर का जिक्र, जो चुड़ैल की आवाज़ आई थी, उसका जिक्र उन्होंने अपनी बुक में किया है। तो इस बात से ये अंदाज़ा लग सकता है कि उस घटना में क्योंकि वो खुले में थे तो इतने ज़्यादा नहीं डरे, क्योंकि वो भूत से नहीं डरते थे। ये जो घटना हो गई और पीछे से आवाज़ आ रही है। <laughs> मैंने तेंदुए का नाम लिया, तेंदुआ तो नहीं आ गया। तो जंगली मुर्गा। तो वो भूत से नहीं डरे, उनको जो इतना सफोकेशन और जो एक फील हुआ, ये अंदाज़ा बता रहा हूँ, उससे इतना ज़्यादा डर गए कि उसके बारे में अगर वो बात भी करते होंगे ना तो उनको सफोकेशन फील होने लगता होगा, ऐसा मेरा मानना है। और ऐसा जो रिसर्चर्स की रिसर्च पे था, ये सारे फैक्ट्स, दो चार बातें मैंने अपने मन से बताई जो रिलेट करके कि जो मेरे साथ हुआ था एक्सपीरियंस। तो इसका कोई भी बात का दावा नहीं है, सिर्फ आप लोगों ने बोला था कि उस घटना के बारे में बताइए, कम से कम नहीं तो सौ बार मेरे कमेंट सेक्शन में आप पुराने से लेके अभी तक पढ़ लोगे, कम से कम सौ बार अलग अलग लोगों ने बोला है कि Jim Corbett की वो Champawat वाली घटना के बारे में बताइए। तो मैंने बहुत कुछ अपनी तरफ से कोशिश की निकालने की, तो कोई दावा नहीं है। तो मैं एक ही दावा कर रहा हूँ कि Jim Corbett बहुत बड़े हीरो थे, सुपर हीरो थे, और उनका सबसे बड़ा फ़ैन अगर कोई है तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि मैं हूँ। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best, Vande Mataram.